तो Samsung S twenty F E five G के लिए एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट सैमसंग ने रोल आउट कर दिया है। तो कितने साइज का है अपडेट फाइल, क्या कुछ इस अपडेट में इंप्रूवमेंट्स किया गया है, क्या कुछ नए फीचर्स को ऐड किया गया है, सब कुछ मैं डिटेल में आज के इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। साथ ही बात करेंगे one U I six point zero update के बारे में, क्योंकि एक बड़ी न्यूज आई है Samsung S twenty one F E five G के Android fourteen based one U I six point zero update के रिलेटेड, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को, साथ ही चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। बात करें अपडेट फाइल की तो two hundred forty four point eight nine M B का अपडेट है। अगस्त 2023 का सिक्योरिटी पैच है और इस अपडेट में सैमसंग ने डिवाइस की सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया है, साथ में डिवाइस की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ नए फीचर्स को ऐड किया गया और डिवाइस की परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव किया गया है। तो देखिए दोस्तों, ये एक मंथली सिक्योरिटी पैच है जो कि हर महीने Samsung S twenty one F E five G में रोल आउट किया जाता है। बेसिकली इस अपडेट में कुछ बग्स को फिक्स किया जाता है और जो फीचर्स रहते हैं उन फीचर्स को यहाँ पर इन्हांस किया जाता है दोस्तों। साथ में कोई अगर बग रहता है तो उसको फिक्स किया जाता है, जो हमें बग्स देखने को मिलते हैं नॉर्मल वो फिक्स किए जाते हैं इस अपडेट के अंदर। तो अगर आप सैमसंग का S twenty one F E five G device use करते हैं तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ, जो कि अगस्त का है। अब बात करते हैं one U I six point zero update की। तो recently S twenty one F E five G को गीक बेंच पे सपोर्ट किया गया है एंड्रॉयड फोर्टीन के साथ। तो यहाँ पर एंड्रॉयड फोर्टीन की जो टेस्टिंग है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंगल कोर स्कोर और मल्टी कोर स्कोर, और यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम आप देख सकते हैं एंड्रॉयड फोर्टीन। तो एंड्रॉयड फोर्टीन की टेस्टिंग जो है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है और सैमसंग हो सकता है इस बार बीटा अपडेट भी रोल आउट कर सकता है। और अगर बीटा अपडेट नहीं रोल आउट करता है, डायरेक्ट स्टेबल अपडेट देता है, तो सबसे पहले सैमसंग इन्हीं सभी डिवाइसेस में अपडेट देगा। एस ट्वेंटी थ्री सीरीज में मिलेगा सबसे पहले, फिर S twenty two series, S twenty one series में Samsung S twenty one, S twenty one plus, S twenty one ultra और S twenty one F E five G, इन चारों डिवाइसेस में अपडेट मिलेगा। क्योंकि एस ट्वेंटी सीरीज के सभी डिवाइसेस साथ में ही टेस्टिंग स्टार्ट की थी, तो यहाँ पर एस ट्वेंटी वन सीरीज में एक साथ ही अपडेट मिलेगा चारों ही डिवाइसेस में, जो कि नवंबर के फर्स्ट वीक तक अपडेट आ सकता है अगर स्टेबल अपडेट आता है। वैसे तो सैमसंग इस बार बीटा अपडेट भी अपने काफ़ी सारे डिवाइसेस रोल आउट करने वाला है, काफ़ी सारे डिवाइसेस कंफर्म भी हो चुके हैं, एस सीरीज के डिवाइसेस, ए सीरीज के डिवाइसेस, अभी और भी डिवाइसेस कंफर्म होंगे दोस्तों। फ्यूचर में और भी अपडेट्स सैमसंग रोल आउट करेगा बीटा अपडेट। तो और भी अगर कोई न्यूज आती है या फिर अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।